Hi class 10, welcome to the part 3 of chapter number 7, Glimpses of India. Bharat की झांकी देख रहे हैं हम और ऑलरेडी इस चैप्टर से हमने दो पार्ट अपलोड कर रखा है, अ बेकर फ्रॉम गोवा और कूर्ग। इन दोनों पार्ट्स को अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो मेरी जान। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाओ, उन चैप्टर्स की लिंक मिल जाएगी, फटाफट जाओ देखो, मजे करो। लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन है with HD image and HD videos के साथ, जाकर देख सकते हो और एग्जाम में अच्छे अच्छे नंबर पा सकते हो। Now tea from Assam, this is the third story from Glimpses of India. इस स्टोरी को पढ़ेंगे। देखो इस स्टोरी में हम बेसिकली आसाम के फेमस चाय के बारे में पढ़ेंगे। मैं आपको बता दूं आसाम हमारा चाय उत्पादन के लिए काफी फेमस है। यहां से दुनिया भर में चाय भेजी जाती है, एक्सपोर्ट किया जाता है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। Pranjal, a youngster from Assam, is Rajveer's classmate at school in Delhi. अब देखो ये चैप्टर स्टार्ट होता है, इस चैप्टर में दो कैरेक्टर्स हैं, एक है प्रांजल और एक है राजवीर। अब ये राजवीर और प्रांजल दोनों क्या हैं, क्लासमेट हैं और दोनों साथ में दिल्ली में पढ़ते हैं। Pranjal's father is the manager of a tea garden in Upper Assam and Pranjal has invited Rajveer to visit his home during the summer vacation. अब भैया जो प्रांजल के पापा है ना, वो असम में रहते हैं, प्रांजल भी असम में रहता है और प्रांजल के पापा असम में चाय के बगान, जो चाय के गार्डन होते हैं जहां पर चाय उगाया जाता है, उसके मैनेजर हैं। इसीलिए प्रांजल राजवीर को इनवाइट करता है कि भाई साहब मेरे पापा मैनेजर हैं, चाय के बगान के मैनेजर हैं, तुम कभी हमारे घर असम में आओ, गर्मियों की छुट्टी में तुम्हें घुमाते हैं हम। तो भैया प्रांजल ले जा रहा है राजवीर को असम घुमाने, मैं भी तुमको लेके चलता हूं कहां, सीधा असम। ठीक है, तो भैया प्रांजल और ये जो राजवीर हैं ये दोनों ट्रेन में बैठे हुए हैं, दिल्ली स्टेशन पर ट्रेन में बैठे हुए हैं आसाम जाने के लिए। तभी उन्हें एक आवाज सुनाई देती है, चाय गरम, चाय गरम, गरम चाय। A vendor called out in a high pitched voice. भाई वहीं से एक चाय वाला चिल्लाते हुए जाता है, कहता है चाय गरम, चाय गरम, गरम चाय। ठीक है, बहुत ही हाई पिच्ड वॉइस, मतलब बहुत ही तीखी आवाज में, जैसे बोलते हैं ना बहुत पतली आवाज, जैसे लड़कियों जैसी आवाज होती है, चाय गरम, चाय गरम, चाय गरम, बस ये वाली आवाज में वो चाय बेच रहा था। ठीक है, he came up to their window and asked, चाय साहब। अब ये चाय बेचने वाला बेचते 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 प्रांजल और राजवीर जिस सीट पर बैठे थे उस सीट के विंडो तक पहुंचता है और कहता है कि साहब चाय दूं क्या? प्रांजल कहता है गिव अस टू कप्स, हाँ हाँ हमें दो कप चाय दे दो। They sipped the steaming hot liquid. जैसे ही उस चाय वालों से इन्होंने चाय लिया ना, तो इस भाप निकलते हुए और गरम गरम चाय की चुस्की इन्होंने ली। Almost everyone in their compartment was drinking tea too. और और इनके ट्रेन के डिब्बे में ज्यादातर जितने भी लोग थे ना, वो ज्यादातर क्या कर रहे थे, चाय ही पी रहे थे। Do you know that over 80 crore cups of tea are drunk every day throughout the world, Rajveer said. अब भैया राजवीर को घुमाने ले जा रहा है प्रांजल असम में, तो राजवीर बोलता है कि क्यों ना मैं अपना नॉलेज दिखाऊं। तो राजवीर प्रांजल को कहता है कि प्रांजल क्या तुम्हें पता है कि पूरे दुनिया भर में ना 80 करोड़ चाय पर डे पिया जाता है, 80 करोड़। वो एक्सक्लेम्ड प्रांजल। प्रांजल इस, इस चीज को सुनकर काफी चौंक जाता है और कहता है tea is really very popular, चाय सचमुच बहुत ज्यादा फेमस है, दुनिया भर में सभी लोग चाय पीते हैं। ठीक है, the train pulled out of the station. अब भाई बातचीत प्रांजल और राजवीर की होती है और इतने में दिल्ली स्टेशन से ट्रेन पुल्ड आउट यानी स्टार्ट हो जाती है, चलने लगती है। Pranjal buried his nose in his detective book again. Pranjal ने एक डिटेक्टिव बुक, एक खुफिया बुक खरीदी थी और जैसे ही ट्रेन चलती है वो वापस अपने बुक को पढ़ने लगता है। Rajveer too was an ardent fan of detective stories. अब जो राजवीर है जो पहली बार आसाम जा रहा है उसको भी डिटेक्टिव कहानियां पढ़ना बहुत पसंद था, बट एट द मोमेंट, लेकिन इस समय he was keener on looking at the beautiful scenery. लेकिन इस समय इसे डिटेक्टिव स्टोरीज नहीं पढ़नी है राजीव को, इस समय उसको क्या करना है, ये ज्यादा कीनर है, कीनर का मतलब एक्साइटेड है बाहर का नजारा देखने के लिए। क्यों? क्योंकि बाहर सब कुछ हरा भरा सा था। It was green green everywhere. Rajveer had never seen so much greenery before. अब देखो राजवीर बाहर का नजारा देखता है, हर तरफ हरियाली, हर तरफ हरियाली। राजवीर ने आज तक इतनी हरियाली अपने जीवन में कभी भी नहीं देखी थी। Then the soft green paddy fields give way to tea bushes. धीरे धीरे भाई जगह जो है वो पीछे जाता है, ट्रेन ट्रेन आगे जाती है तो होता है ना अगल बगल के पेड़ पौधे खेत वेत सब पीछे जाने लगते हैं, ऐसा होता है ना। तो धीरे धीरे पैडी फील्ड्स यानी धान का खेत पीछे छूट गया और अब राजवीर को खिड़की में से क्या दिखने लगा, चाय के बगान दिखने लगे, चाय के छोटे छोटे पेड़ दिखने लगे।
लर्नर्स, आप सभी ने कभी ना कभी लैपटॉप या फोन में गेम तो खेला ही होगा, लेकिन क्या आपने कभी कॉम्पिटिटिव गेम फील्ड बैटल देखा है? ये एक ऐसा बैटल फील्ड होता है जहां पर हजारों लर्नर्स आपके साथ कंपीट कर रहे होंगे एक करोड़ स्कॉलरशिप के लिए और मेरिट सर्टिफिकेट के लिए। भाई ये सब पॉसिबल है, ये सब पॉसिबल है Unacademy के कॉम्बैट में। Unacademy Combat है क्या भाई? यहां पर ना Unacademy Combat में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स क्वेश्चन फ्रेम करके देते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। भाई आपका जो लाइव लीडर बोर्ड होता है वो जनरेट होता रहता है, हर क्वेश्चन के बाद आपका लीडर बोर्ड जनरेट होगा, जिससे आपको पता चलेगा कि आप कौन से नंबर पर हो अभी।
इसके अलावा पर्सनलाइज स्कोर रेटिंग से आप अपने परफॉर्मेंस को इंप्रूव कर सकते हो, इवैल्यूएट कर सकते हो। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि भाई आपके पास चांस है जो टॉप परफॉर्मर्स होंगे वो मेरिट सर्टिफिकेट जीत सकते हैं और 1 करोड़ तक का स्कॉलरशिप जीत सकते हैं। बेसिकली Unacademy Combat है क्या, ये एक तरीके का फ्री लाइव टेस्ट है जहां पर क्लास 6 टू क्लास 12 के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हर संडे अनअकैडमी के ऐप या वेबसाइट से आप इस टेस्ट को दे सकते हो। वैसे इस टेस्ट में 30 क्वेश्चंस होंगे, 45 से 60 मिनट का आपका टाइम होगा। हर संडे क्लास 6 टू 8 वालों के बच्चों के लिए 12 बजे, हर संडे 12 बजे दोपहर को, क्लास 9th एंड 10th वालों के लिए 11 बजे एंड 11th एंड 12th वालों के लिए 1 बजे ये लाइव टेस्ट कंडक्ट होगा। सो, किस चीज का वेट कर रहे हो यार, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी अपने अपने क्लास की। मेरे कोड को यूज करो, PREM, ये मेरा कोड है, आप इस कोड को यूज करके फ्री में इस टेस्ट को दे सकते हो। इवन अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करनी हो 10% डिस्काउंट में, तो आप हमारे इस कोड को यूज कर सकते हो। Go for it.
Apart from that आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है क्रिसमस ऑफर, जिसमें आप अगर अनअकैडमी के प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को लेते हो 12 महीने के लिए तो आपको अगले 4 महीने का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाता है। ये पर्टिकुलर ऑफर क्लास 6 टू 12 वालों के लिए है, तो फटाफट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, लिमिटेड टाइम ऑफर है, लिंक पर क्लिक करो और मेरे कोड PREM का यूज करके इस परचेसिंग को कंप्लीट करो। ये आपको ऑफर ऑटोमेटिकली मेरे कोड को यूज करते ही मिल जाएगा। इसके अलावा आप अगर अनअकैडमी से किसी भी तरीके की परचेसिंग करते हो तो आपको PREM कोड का यूज करना है, 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। So go for it. It was magnificent view against the backdrop of densely wooded hills, a sea of tea bushes stretched as far as the eye could see. भाई नजारा बाहर का बहुत ही शानदार था। अगेंस्ट द बैकड्रॉप मतलब आप देख सकते हो, ये जो पिक्चर देख पा रहे हो, आप देख रहे हो यहाँ पर बैकग्राउंड में पहाड़ है और ये जो पहाड़ है ये डेंसली वुडेड, मतलब यहाँ पर बहुत सारे पेड़ हैं, ठीक है। और इसके सामने पूरा चाय का जो खेत है वो समुद्र जैसे फैला हुआ है। हमारी नजरें जहां तक जाती हैं हमें केवल चाय की ही खेती दिखाई देती है, ठीक है। Dwarfing the tiny tea plants were tall sturdy shade trees and amidst the orderly rows of bushes busily moved doll like figure. अब यहां पर कहा जा रहा है कि भाई dwarfing the tiny tea plants were tall. अब देखो जो चाय लगाई जाती है वो एकदम रोज में लगाई जाती है, ऐसे चाय के प्लांट्स हैं ये, ठीक है। तो थोड़ी सी जगह यहाँ पर छोड़ दिया जाता है, फिर से चाय के प्लांट लगाए जाते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। और बीच बीच में लंबे लंबे पेड़ भी लगाए जाते हैं ताकि इन चाय के पेड़ों को छाया मिलता रहे, शेड यानी छाया मिलता रहे, ठीक है। अब ये जो लंबे लंबे पेड़ थे ना, इनके सामने जो चाय की खेती थी, जो चाय के पेड़ थे, वो ड्वार्फ लग रहे थे, बौने लग रहे थे, छोटे लग रहे थे, ठीक है। तो वही कहा गया है कि dwarfing the tiny tea plants Were tall sturdy shade, sturdy का मतलब मजबूत, ठीक है, shade trees and amidst the orderly rows of bushes busily moved doll like figures. कहा जा रहा है कि भाई जो चाय के बगान थे, जो चाय के पेड़ थे, वो बिल्कुल ऐसे रोज में लगाए गए थे, ठीक है, थोड़ा सा जगह छोड़ के फिर से एक रो, ठीक है, और इनके बीच बीच में पेड़ भी लगाए गए थे। ये पेड़ काफी मजबूत थे और छाया देते थे, इन चाय के प्लांट्स को धूप से बचाने का काम करते थे, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं। अ, ये देखो यहां तक हमने पढ़ लिया है। अमिस्ट द ऑर्डरली रोज, और चाय के खेतों के बीच में ना busily moved doll like figure. Doll like figure मतलब यहां पर टी प्लकर्स के बारे में बात हो रहा है, जो उस खेत में चाय की पत्तियां तोड़ रहे थे। आप देख रहे हो इनके सर में एक कोनिकल टोपी जैसा है, तो बस कोनिकल टोपी जैसा ये जिन्होंने पहना हुआ है ना, इनको देखकर लग रहा है कि ये बिल्कुल गुड़िया जैसे हैं, जैसे गुड़िया होती है ना डॉल, तो बिल्कुल वैसे ही तो दिख रहे हैं ना। तो भाई राजीव ये सारी चीजें देखता है, ये बहुत ही शानदार नजारा था बाहर का, ठीक है। वो बैकग्राउंड में, बैकड्रॉप का मतलब बैकग्राउंड में वो पहाड़ देखता है, पहाड़ में बहुत सारे पेड़ होते हैं, पहाड़ के सामने पूरा चाय का बगान होता है, जहां तक उसकी नजरें देख पाती हैं पूरा चाय की खेती की गई होती है, ठीक है। उसने ये भी देखा कि चाय की खेती के बीच-बीच में ना बड़े-बड़े लंबे-लंबे पेड़ लगाए गए हैं जो छाया देते हैं चाय के पेड़ों को, ठीक है। And amidst the orderly rows, और चाय के बगानों के बीच में ना डॉल लाइक फिगर्स इधर उधर मूव कर रहे थे, मतलब वो चाय तोड़, चाय की पत्तियां तोड़ने वाले जो लोग थे ना, उन्होंने कोनिकल टोपी पहनी हुई थी, बस इन्हीं को डॉल लाइक फिगर कहा गया। उनको देखकर बिल्कुल गुड़िया जैसा लग रहा था, इसलिए डॉल लाइक फिगर, ठीक है। वो अपना क्या काम कर रहे थे, वो चाय तोड़ने का काम कर रहे थे। In the distance was an ugly building with smoke billowing out of the tall chimneys. अब देखो कहा क्या गया, कहा गया है कि धीरे धीरे ट्रेन आगे बढ़ती है तो राजवीर देखता है कि थोड़ी दूर पर एक बहुत ही गंदी सी बिल्डिंग है और उस बिल्डिंग से धुआं निकल रहा है, बिल्डिंग के चिमनी से धुआं निकल रहा है। बिलोइंग आउट का मतलब क्या होता है, ऐसे धुआं कैसे निकलता है, ऐसे ऐसे ऐसे, ऐसे निकलता है ना, बिल्कुल इसी को बिलोइंग आउट कहते हैं। बिल्कुल लहराते हुए धुआं निकल रहा था चिमनी से, ठीक है। Hey a tea garden, Rajveer cried excitedly. अब राजवीर जैसे ही चाय की बगान देखता है ना, वो कहता है ओ प्रांजल ये देखो चाय के, चाय की खेती की गई है, ये देखो चाय चाय चाय, हर जगह चाय। Pranjal who had been born and brought up on a plantation didn't share Rajveer's excitement. अब जैसे प्रांजल देखता है उस तरफ, तो वो देखता है कि भाई बचपन से तो मैं इसी चाय की खेती में बड़ा हुआ हूं, मुझे किस चीज का एक्साइटमेंट होगा। तो वही यहां पर लिखा गया है कि ये जो प्रांजल है, जैसे ही राजवीर कहता है कि प्रांजल वो देखो चाय की खेती की गई है, तो Pranjal who had been born and brought up on a plantation, Pranjal Assam में ही पैदा हुआ, चाय की खेतों के बीच में ही बड़ा, डिडंट शेयर राजवीर एक्साइटमेंट। इसको इतना एक्साइटमेंट नहीं होता क्योंकि ये पहले से ही चाय की बगान देख चुका है, बचपन से देखता आ रहा है, ठीक है। Oh this is a tea country now, he said.
Assam has the largest concentration of plantations in the world. भाई प्रांजल कहता है हाँ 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 बिल्कुल सही, तुम काफी एक्साइटेड लग रहे हो। क्यों? क्योंकि भैया ये चाय का जो कंट्री है, जो चाय का अब जहां चाय उगाई जाती है असम, अब तुम असम में एंट्री कर चुके हो। Assam has the largest concentration of plantation in the world. बताया जा रहा है कि भाई दुनिया में सबसे ज्यादा चाय की खेती कहाँ की जाती है? असम में की जाती है। You will see enough gardens to last you a life time. Pranjal Rajveer को बताता है कि तुम अभी चलो मेरे साथ घर पर, तुम्हें इतने चाय के बगान देखने को मिलेंगे कि तुम कभी जिंदगी भर भूल नहीं पाओगे, उनकी मेमोरीज तुम्हारे दिमाग में जिंदगी भर रहेंगी। I have been reading as much as I could about tea, Rajveer said. No one really knows who discovered tea, but there are many legends. अब देखो राजवीर ने ना अपना होमवर्क करके आया हुआ है राजवीर। राजवीर कहता है प्रांजल से कि भाई मैं बहुत दिनों से ना चाय के बारे में पढ़ रहा था, I have been reading as much, मतलब मैं जितना चाय के बारे में पढ़ सकता था वो सारी चीजें हमने चाय के बारे में पढ़ ली है। और एक चीज राजवीर प्रांजल को बताता है कि भाई मैंने जितना भी कुछ पढ़ा है चाय के बारे में ना, तो मुझे एक चीज तो पता चल गया कि no one really knows who discovered tea. अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि सबसे पहले चाय की डिस्कवरी किसने की। बहुत सारे चाय के, चाय को लेकर कहानियां हैं कि चाय यहां से शुरू हुई, चाय वहां से शुरू हुई, लेकिन अभी तक कुछ फिक्स नहीं है कि चाय को किसने डिस्कवर किया, ठीक है। But there are many legends. Legends मतलब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके बारे में अगर आप जानोगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ चाय को हमारी डे टू डे लाइफ में लाने का इन लेजेंड्स का बहुत बड़ा हाथ है। लेजेंड्स कौन होता है? जो, जो बहुत महान काम कर देते हैं, ठीक है, उनको हम लेजेंड कहते हैं। तो भाई इन्होंने चाय की डिस्कवरी करी थी। अब देखो प्रांजल पूछता है कौन से लेजेंड की बात कर रहे हो तुम, तुम कौन से महान लोगों की बात कर रहे हो? Well, there is the one about the Chinese emperor who always boiled water before drinking it. One day a few leaves of the twigs burning under the pot fell into the water, giving it a delicious flavor. It is said that there was tea leaves. अब देखो यहाँ पर क्या कहा गया है कि वेल देयर एक कहानी है चाय को लेकर कि चाय सबसे पहले डिस्कवर कहाँ हुआ, वो कहानी सुन लेते हैं। Well there is the one about the Chinese emperor, एक कहानी है चाइना के राजा के बारे में, who always boiled water before drinking it. अब ये जो चाइना का राजा था ना, इसकी एक आदत थी कि ये हमेशा पानी पीने से पहले उसको उबालता था। एक दिन की बात है कि कुछ पत्तियां, आ, मतलब जिस पेड़ के नीचे वो अपना पानी उबाल रहा था, उस पेड़ से क्या होता है कि कुछ पत्तियां गिर के उस पानी में चली जाती हैं, burning under the pot fell into the water giving it a delicious flavour, ठीक है। और ये जो पत्तियां होती हैं जैसे ही पानी के अंदर जाती हैं तो वो गर्म होती हैं, और गर्म होने के बाद जब ये राजा इसे पीता है तो बहुत ही बहुत ही टेस्टी सा फ्लेवर उसे समझ में आता है। It is said that there were tea leaves. अब जो पत्तियां उसके पानी में गिरी थी, उसके खौलते हुए पानी में गिरी थी, तो कहा जाता है कि वो पत्तियां चाय की ही पत्तियां थी। Tell me another, scoffed Pranjal. Pranjal कहता है कि चलो ये तो, चलो ये कहानी तो ठीक ठाक थी, हाँ मान लेता हूं कि भाई चाइनीज एम्परर ने ही चाय की डिस्कवरी की थी, लेकिन मुझे दूसरी कहानी बताओ। We have an Indian legend too, Bodhidharma, an ancient Buddhist ascetic, cut off his eyelids because he felt sleepy during meditation. अब एक और कहानी है चाय से ही रिलेटेड कि चाय आ, किसने किसने डिस्कवर किया। तो भाई राजवीर जो होता है वो प्रांजल को एक और कहानी सुनाता है, कहता है कि भाई हमारे भारत में भी एक ऐसे लेजेंड थे जिनसे कहा जाता है कि इन्होंने ही चाय की डिस्कवरी करी है। उनका नाम था बोधिधर्मा, ठीक है। ये एक बुद्धिस्ट एसेटिक थे, मतलब बुद्ध, बुद्ध धर्म को मानने वाला एक सन्यासी था। इसने क्या किया, इसने अपने आंखों की पलकों को काट दिया क्योंकि इसे नींद लगती थी। जब कभी भी ये मेडिटेशन करता था, साधना करता था, तो इसे नींद लगती थी, इसलिए इसने अपने आंखों के पलकों को ही काट दिया। ना पलक रहेंगी ना आंखें बंद होंगी, नींद ही नहीं आएगी, खुली रहेगी जिंदगी भर आंख, ठीक है। Ten tea plants grew out of the eyelids. अब ये जो बोधिधर्मा था ना, इसने अपने आईलिड मतलब जो हेयर है, जो हेयर्स है ना आपके आईलिड के ऊपर, जो आपका शटर है, जो आंखों को बंद करने वाला जो शटर है, उसको हम आईलिड कहते हैं, ठीक है। तो आईलिड को काट दिया था। अब इसी आईलिड से ten tea plants grew out of the eyelid, दस चाय के पेड़ उग गए। मतलब ये जो बोधिधर्मा थे, इन्होंने नींद से बचने के लिए अपनी पलकों को काट दिया। अब इसी पलकों में से ना दस चाय के पेड़ उग गए। The leaves of these plants when put in hot water and drunk banished sleep. अब ऐसा कहा जाता है कि भाई उनके आईलिड से दस चाय के पेड़ निकले और इन चाय के पेड़ों को पत्तियां तोड़कर अगर हम गर्म पानी में उबालें और पिएं तो हमारी नींद जा सकती है, हमारी नींद चली जाएगी। तो इन दोनों कहानियों में से आपको कौन सी कहानी सही लगती है हमें जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। इस, इस पार्ट का जो अगली स्टोरी, आगे जो स्टोरी है वो हम कंटिन्यू करेंगे अपने नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट का जो आपको लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जब तक आप इस वीडियो को पढ़ रहे होंगे तब तक वो वीडियो अपलोड हो चुकी होगी। So go for it, have fun. Channel को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। बाय बाय, टेक केयर, सत श्री अकाल एंड जय हिंद।